नमस्कार दोस्तों, आपकी UPPCS 2022 का प्री का रिज़ल्ट जारी हो गया है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि आज डेट जो है वो 27 जुलाई है और 45 दिन के बाद UPPCS ने अपने प्री का रिज़ल्ट जारी कर दिया है। टोटल ये 384 पदों के लिए एग्ज़ाम हुआ है और यहाँ देख सकते हैं कि तकरीबन 6 लाख आवेदन मिले थे, जिसमें से 3.2 लाख स्टूडेंट जो हैं वो एग्ज़ाम दिए थे और 384 पदों के लिए 5964 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया मेंस देने के लिए। आप यहाँ रिज़ल्ट की कॉपी देख सकते हैं, जो सक्सेसफुल स्टूडेंट्स हैं उनका रोल नंबर है। जैसा UPSC में होता है कि नेम वाइज रिजल्ट निकलता है कुछ दिन के बाद, बट UPPCS में सिर्फ रोल नंबर निकलता है। तो आप यहाँ पे अपना रोल नंबर सर्च करके देख सकते हैं कि आपने प्री क्लियर किया है कि नहीं किया है। मैंने इस रिजल्ट का pdf अपने Telegram CHANNEL पर भी डाल दिया है, तो वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और आयोग की वेबसाइट पर भी आपको इसका pdf मिल जाएगा। तो जिन जिन लोगों ने क्लियर किया है एग्ज़ाम, उनके पास बहुत कम टाइम है, क्योंकि आपका 27 सितंबर से मेंस स्टार्ट होगा, तो बहुत कम टाइम है। आप देख सकते हैं कि आज खुद ही 27 जुलाई हो गया है, मात्र दो महीना बचा हुआ है आपके पास, 27 अगस्त और 27 सितंबर। इन दो महीनों में आप एड़ी चोटी का जोर लगा दीजिए। और इसीलिए मैं हमेशा बोलता था कि आप रिज़ल्ट का वेट मत करिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 45 दिन लग गए रिज़ल्ट आने में, तो बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि वो रिज़ल्ट का ही वेट कर रहे थे कि रिज़ल्ट कब आएगा, उसके बाद हम पढ़ेंगे, हमारा SELECTION होगा कि नहीं होगा। अब जिनका हो भी गया होगा तो बहुत कम टाइम बचा है, इसीलिए कुछ और सोचना नहीं है। जो भी आपने नोट्स प्रिपेयर किया है उसको पूरी तरह से रिवाइज़ करते जाइए। अगर टेस्ट सीरीज़ नहीं लगाया है तो कोई टेस्ट सीरीज़ लगा लीजिए, क्योंकि आंसर राइटिंग बहुत क्रूशियल है। आंसर राइटिंग के बिना आप एग्ज़ाम में बैठेंगे तो कुछ समझ में नहीं आता है, ना आप टाइम मैनेज कर पाते हैं, ना कंटेंट मैनेज कर पाते हैं। देखिए प्रीलिम्स से CUTT OFF कितनी गई है कितनी नहीं गई है ये बताना तो अभी काफ़ी मुश्किल है। तो आप सभी लोग क्या करिए कि जिनका SELECTION हो गया है, जिन्होंने प्री क्वालिफाई कर दिया है, वो कमेंट सेक्शन में अपने नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस बताएँ। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस याद रखिए, मार्क्स नहीं, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस बताएँ कितने सही किए थे, और साथ में कैटेगरी बताएँ कि कौन सी कैटेगरी थी। उसी के साथ साथ जिनका नहीं हुआ है वो भी बताएँ कि नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस उनके कितने सही हुए हैं और कैटेगरी बताएँ। देखिए मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ कि आपको नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस बताने हैं, ये नहीं बताना है कि कितना मार्क्स आया आपका। नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस 80 सही हुए हैं, 90 सही हुए हैं, 91 सही हुए हैं, 92 सही हुए हैं। तो आप नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस लिखिए और उसके आगे अपना कैटेगरी लिखिए। इससे हम ये थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं कि CUTT OFF कितनी गई होगी। और एक दो दिन बाद मैं अपने Telegram CHANNEL पे या फिर अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से कोशिश करूंगा कि आपको बता सकूं कि जो मुझे डेटा मिला है उस हिसाब से कितना CUTT OFF गया होगा इस बार का। तो सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग कमेंट करिएगा ताकि हम जो CUTT OFF है वो प्रेडिक्ट कर पाएँ, क्योंकि इसका CUTT OFF जो है वो पूरा रिजल्ट निकल जाएगा, फाइनल रिजल्ट जब डिक्लेयर हो जाएगा अगले साल, उसके बाद ही ये लोग निकालते हैं। और बहुत लोग पूछते हैं कि प्री का मार्क्स कब आएगा, तो वो भी बाद में आएगा, अभी तो आएगा नहीं। जब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके कुछ दिन के बाद UPPCS जो है सब कुछ निकालता है। तो अभी आप ये कुछ मत सोचिएगा कि आपका मार्क्स रिलीज़ होगा या फिर आपका CUTT OFF निकलेगा। वो सारा चीज़ जो है वो जब पूरा प्रोसेस एग्ज़ाम का कंप्लीट हो जाएगा 2022 का, उसके बाद निकलेगा। अब मुझे यहाँ पता है कि काफ़ी लोगों का एग्ज़ाम नहीं निकला है, बहुत लोग हताश होंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि तकरीबन तीन लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, जिसमें से सिर्फ पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ स्टूडेंट जो हैं वो सफल घोषित हुए हैं। तो मैक्सिमम लोग का एग्ज़ाम यहाँ नहीं निकला है, लोग हताश होंगे, बट ये हताश होने का वक्त नहीं है। और जिनका एग्ज़ाम नहीं निकला है मैं उनके बारे में बात करूँगा कि आप आगे कैसे प्लान कर सकते हैं। देखिए, एग्ज़ाम नहीं निकलने का रीज़न कहीं ना कहीं हम लोग भी होते हैं, क्योंकि उस हिसाब से हम तैयारी नहीं करते हैं। कई बार बहुत चीज़ें मैं बताता हूँ, उसके बाद भी लोग उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं, सोचते हैं कि पता नहीं ये काम करेगा कि नहीं करेगा। बट आपको भरोसा रखना होता है, या एटलीस्ट अपने मेहनत पर भरोसा रखिए। और प्री का जो पार्ट होता है ना, वो सबसे ज़्यादा टफ होता है, मुख्य परीक्षा से भी टफ होता है प्री क्लियर करना, क्योंकि यहाँ एक एक मार्क्स, एक एक मार्क्स क्या कहिए, पॉइंट पे लोग अंदर बाहर होते हैं। तो अगर आप प्रीलिम्स को सीरियस नहीं लेते हैं, प्रीलिम्स को उस हिसाब से नहीं पढ़ते जिस हिसाब से पढ़ना चाहिए, तो प्लीज़ सीरियस लीजिए। अब ऐसा नहीं है कि आप अगले साल का प्री अभी से तैयार करना शुरू कर देंगे, बट ये जान जाइए कि प्रीलिम्स जो है वो सबसे बड़ा हर्डल होता है, तो उस हिसाब से उसको टैकल करना होता है। तो जो लोग अगले बार की तैयारी कर रहे हैं, मैं उनको पूरी तरह से गाइड करूंगा कि आप आगे की तैयारी अपनी कैसे करिए, स्टेप वाइज कैसे करिए, क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना है, क्या क्या छोड़ना है। और जिनका मेंस का एग्ज़ाम है वो मेंस की तैयारी में लग जाइए, क्योंकि समय आपके पास बिल्कुल नहीं है। और उन सभी को ऑल द बेस्ट है, कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपको मेंस का टिकट मिल गया है। तो अब कोई मौका मत छोड़िएगा कि फाइनल रिजल्ट में आपका नाम ना आए। धन्यवाद।